Hello students, welcome to the Sun Academy. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे nomenclature ऑफ coordination compounds, जो कि हमने पिछली वीडियो में स्टार्ट किया था। इसमें हमने डिस्कस किया था coordination compounds क्या होते हैं और इसके अंदर क्या लिगैंड्स क्या होते हैं और बहुत सारे जो है इसके हमने एक्सप्लेनेशन की थी। दो तरह के coordination compounds होते हैं, cationic complex and anionic complex. तो ये हम पढ़ चुके हैं। अब हम आते हैं इनकी नेमिंग पे, इनके नोमेनक्लेचर पे। तो coordination compounds के हवाले से, इनकी नेमिंग के हवाले से हमारे पास कुछ रूल्स हैं। इन रूल्स को हम पहले पढ़ेंगे कि कौन से रूल्स हैं IUPAC के हवाले से। तो rules of IUPAC for the naming of coordination compounds. अब IUPAC का मतलब क्या है? IUPAC का मतलब है International Union of Pure and Applied Chemistry. ये एक इदारा है, एक इंटरनेशनल एजेंसी है जो कि डिफरेंट कंपाउंड्स की नेमिंग सजेस्ट करती है, डिफरेंट कंपाउंड्स को नेमिंग देती है। और ये जो है, जो भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स या फिर इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स डिस्कवर होते हैं उन्हें नेमिंग देने के लिए ये कुछ इस इंस्टीट्यूट ने कुछ रूल्स बनाए हैं। अब ये रूल्स जो है यहाँ पर हम डिस्कस कर रहे हैं कि कौन-कौन से रूल्स हैं और किसी भी कंपाउंड का हम इस रूल्स के हिसाब से कैसे नेमिंग दे सकते हैं। तो ऑर्गेनिक chemistry के अंदर भी इसका बहुत बड़ा रोल है कि और डिफरेंट तरह के मिलियंस ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को नेमिंग देने में ये जो रूल्स हैं ये हेल्प करते हैं। तो ये फ़िलहाल रूल हम पढ़ रहे हैं coordination compounds के, बाकी ऑर्गेनिक chemistry के जो रूल्स हैं वो हम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के अंदर पढ़ेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास ये रूल्स हैं, इन रूल्स को हम पढ़ेंगे और समझेंगे ताकि हम जो है ऑर्गेनिक जो इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, कॉम्प्लेक्सेस हैं, इनके नाम हम खुद से दे सकें उन कंपाउंड्स को। तो उन रूल्स के हिसाब से हम नाम जो है इनके देंगे। और ये जो है IUPAC सिस्टम इसे हम कहते हैं, IUPAC सिस्टम, और International Union of Pure and Applied Chemistry इसका जो है फुल फॉर्म है। अब आइए तो इसमें हम देखेंगे कि सबसे पहले हमारे पास किस कंपाउंड के अंदर किस एलिमेंट का नाम सबसे पहले आएगा और किसका बाद में आएगा। तो रूल्स पढ़ते हैं। सबसे पहला रूल है name the cation first. Cation का नाम जो है वो सबसे फर्स्ट लिखना है। सबसे पहले हमें क्या करना है, केटाइन का नाम लिखना है इसके अंदर। अब केटाइन कैसे, यहाँ पर ये हमारे पास एक कॉम्प्लेक्स है, इस कॉम्प्लेक्स के अंदर केटाइन क्या है, तो केटाइन वो एलिमेंट होता है जो इस कॉम्प्लेक्स के, के जो यहाँ पर कोऑर्डिनेशन स्फीयर है, इस कोऑर्डिनेशन स्फीयर के पहले लगा हो। तो यहाँ पर ये हमारे पास सोडियम यहाँ पर इस कोऑर्डिनेशन स्फीयर के पहले लगा है, तो ये सोडियम क्या है, केटाइन है। तो सबसे पहले हमें केटाइन का नाम लिखना है। तो इस, इस कॉम्प्लेक्स के अंदर केटाइन जो है ये क्या है, ये एक सिंपल केटाइन है। तो अब यहाँ पर सोडियम केटाइन है, तो इसीलिए सबसे पहले नाम हम सोडियम का लिखेंगे, सोडियम इज़ केटाइन, और ये सिंपल केटाइन है। तो सिंपल केटाइन वो होता है जो कि इस कॉम्प्लेक्स से अलग हो, ये सिंपल केटाइन है। अगर ये कॉम्प्लेक्स के अलग यहाँ पर एनाइन होता तो वो सिंपल एनाइन होता है। अब यहाँ पर किसी के पास अगर एनाइन लगा है, केटाइन नहीं है, तो क्या होगा, यहाँ पर ये एनाइन है तो इस पर एक नेगेटिव चार्ज होगी और नेगेटिव होगी तो यहाँ पर ये इस पूरे कंपाउंड के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगी और ये पूरा कंपाउंड के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है तो ये पूरा कंपाउंड क्या कहलाएगा, ये केटाइन कहलाएगा। तो इस इस केस में हम क्या करेंगे, ये पूरा जो कॉम्प्लेक्स है इसका नाम पहले लिखेंगे और उसके बाद ये ये जो सल्फेट है ये एनाइन है तो इसका नाम बाद में लिखेंगे। तो इसीलिए सबसे पहले हमें नाम किसना किसका लिखना है, केटाइन का लिखना है, क्योंकि यहाँ पर सोडियम केटाइन था तो सबसे पहले नाम हमने सोडियम का लिखा। यहाँ पर जो सबसे पहले केटाइन था, केटाइन जो था वो है ये हमारे पास पूरा कॉम्प्लेक्स केटाइन है, तो इसीलिए सबसे पहले हम इस पूरे कॉम्प्लेक्स का नाम लिखेंगे, उसके बाद एनाइन का नाम लिखेंगे। दूसरा रूल हमारे पास है name the ligand before metal atom. तो लिगेंड का जो नाम है वो हमें मेटल एटम से पहले लिखना है। तो सपोज़ यहाँ पर हमारे पास ये जो कॉम्प्लेक्स है इसके अंदर ये क्या है, ये अमाइन जो है ये लिगेंड है, तो इसके अंदर सबसे पहले हम अमाइन का नाम लिखेंगे, उसके बाद कॉपर का नाम लिखेंगे। तो हमें हमेशा लिगेंड का नाम पहले लिखना है, उसके बाद कॉपर का नाम लिखना है। और यहाँ पर हम पहले ये साइनाइड का नाम लिखेंगे, उसके बाद यहाँ पर आयरन का नाम लिखेंगे। तो सबसे पहले हमें लिगेंड का नाम पहले केटाइन, उसके बाद लिगेंड और उसके बाद हमारे पास मेटल एटम। आगे चलते हैं। In case of more than one ligand write then ligands write alphabetically. तो अगर एक से ज़्यादा लिगेंड हमारे पास मौजूद हैं, जैसे कि इनके अंदर तो एक एक ही लिगेंड है, लेकिन अगर हमारे पास कोई ऐसा कॉम्प्लेक्स आ जाए जिसके अंदर हमारे पास एक से ज़्यादा लिगेंड मौजूद हो, तो सपोज़ यहाँ पर एन एच थ्री भी है और साथ में एन ओ भी है, एन ओ टू भी है, तो ये हमारे पास दो लिगेंड्स आ गए। तो ये दो जो लिगेंड्स हैं इनमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले नाम उसका लिखेंगे जो अल्फ़ाबेटिकली पहले आ रहा है। यहाँ पर तो दोनों नाइट्रोजन है, लेकिन अगर हमारे पास यहाँ पर क्लोरीन आ रहा है और यहाँ पर ब्रोमीन आ रहा है तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले अल्फ़ाबेटिकली सबसे पहले कौन आ रहा है, सी है इसका, इसका बी है, तो बी जो है अल्फ़ाबेट में सबसे पहले आता है, क्लोरीन से पहले आता है, तो हम क्या करेंगे, पहले ब्रोमीन लिखेंगे उसके बाद क्लोरीन लिखेंगे, क्योंकि अल्फ़ाबेटिकली बी जो है ये सी से पहले आता है। तो इसीलिए हमें अगर एक से ज़्यादा लिगेंड हैं तो हमें अल्फ़ाबेटिकली चूज़ करना है और स्पेस नहीं देना। No space between ligand and metal names. Metal और मेटल का एटम जो है उसका और लिगेंड के नेम, इन दोनों के बीच में कोई भी स्पेस नहीं देनी है। जैसे कि हमारे पास किसी कंपाउंड के अंदर कॉपर क्रोमियम आ रहा है और अमाइन आ रहा है, तो अमाइन क्रोमियम हम जो है साथ में लिखेंगे, कोई भी इसके बीच में स्पेस नहीं देंगे। जैसे कि हम दो वर्ड्स के बीच में स्पेस देते हैं, लेकिन यहाँ पर कोई भी स्पेस नहीं आएगी। ये एक रूल है IUPAC का।
आगे चलेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा कि कैसे लिखने हैं नेम्स, हम प्रैक्टिस भी करेंगे आगे। तो यहाँ पर हमारे पास जो रूल है वो है use Greek prefix to indicate the number of ligands. Ligand के जो नंबर हैं, मतलब हमारे पास यहाँ पर कितने लिगेंड हैं, ये जो अमाइन है ये कितने हैं, चार अमाइंस यहाँ पर मौजूद हैं। तो हम यहाँ पर ये जो चार नंबर है ये इंडिकेट हमें करना है, ये हमें नाम में बताना है कि कितने अमाइन मौजूद हैं, या फिर ये साइनो है, ये साइनाइड है, ये कितने साइनाइड यहाँ पर मौजूद हैं। तो यहाँ पर सिक्स साइनाइड साइनाइड हैं, तो हम यहाँ पर एक प्रीफिक्स यूज़ करेंगे, ग्रीक प्रीफिक्स हमें यहाँ पर यूज़ करने हैं। वो ग्रीक प्रीफिक्स कौन से हैं, जैसे कि हमारे पास टू के लिए है डाई, थ्री के लिए है ट्राई, फोर के लिए है टेट्रा, फाइव के लिए है पेंटा, सिक्स के लिए है हेक्सा। तो ये जो डाई ट्राई पेंटा हेक्सा ये हमारे पास जो भी हैं ये प्रीफिक्स ग्रीक प्रीफिक्स कहलाते हैं। अब ये हमें यूज़ करने हैं लिगैंड के नंबर बताने के लिए। जैसे कि यहाँ पर अमाइन है, कितने अमाइन हैं, फोर अमाइन है, तो यहाँ पर हम कहें, कहेंगे कि ये टेट्रा अमाइन है। क्या है, टेट्रा अमाइन, फोर को हम टेट्रा कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर साइनो है हेक्सा, सिक्स साइनो है तो हम हेक्सा साइनो कहेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास ये प्रीफिक्स लगाने हैं नंबर को इंडिकेट करने के लिए कि कितने लिगेंड्स यहाँ पर मौजूद हैं। तो ये भी रूल हमारे पास आ गया। उसके बाद हमारा रूल है कि write oxidation state of metal atom in parenthesis bracket by Roman numbers. हमें लास्ट में क्या करना है, रोमन नंबर्स में लिखने हैं प्रीफिक्स। कौन से प्रीफिक्स, ग्रीक सॉरी यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट हमें लिखनी है किसकी, मेटल एटम की। मेटल एटम जो भी उसके अंदर यूज़ हुआ है, जैसे कि इसके अंदर यहाँ पर हमारे पास मौजूद है कोबाल्ट और यहाँ पर मौजूद है क्रोमियम, तो ये मेटल एटम है, ट्रांजिशन मेटल है, और इनकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट है इसके अंदर, इस पूरे कंपाउंड के अंदर, वो हमें बतानी है और वो हमें रोमन नंबर्स में लिखनी है। तो वो हम लिखेंगे इसके बाद। और लास्ट में ये जो है आपको ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी आती होगी, आपने फर्स्ट ईयर में सीखा था, लेकिन यहाँ पर भी हम जो है इसको निकालना सीखेंगे। उसके बाद एक रूल है कि for number of organic ligand use the prefix. अगर ये हमारे पास जो प्रीफिक्स थे, ये लिगेंड्स के लिए हम जो प्रीफिक्स यूज़ कर रहे थे डाई ट्राई टेट्रा पेंटा, ये हैं इनऑर्गेनिक लिगेंड्स के लिए। लेकिन हमारे पास अगर लिगेंड ऑर्गेनिक हो तो हम क्या करेंगे, ऑर्गेनिक लिगेंड्स के लिए हमारे पास कुछ और प्रीफिक्स यूज़ होते हैं, जैसे कि बिस, ट्रिस, टेट्राकिस। ये क्या है, बिस का मतलब है टू, ट्रिस का मतलब है थ्री एंड टेट्राकिस का मतलब है फोर। तो ये हमारे पास प्रीफिक्स हम तब यूज़ करेंगे जब हमारे पास कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड आ जाए। तो ऑर्गेनिक कंपाउंड अगर लिगेंड बना हुआ है तो हम उसको ये वाले नंबर्स जो है वो असाइन करेंगे। लास्ट में हमें अगर कोई आयन यहाँ पर मौजूद है, आयन हमें लिखना है अगर उस पूरे स्फीयर पर चार्ज मौजूद है। जैसे कि यहाँ पर ये हमारे पास जो पूरा स्फीयर है इसके ऊपर यहाँ पर चार्ज मौजूद है, तो चार्ज मौजूद है तो हम क्या करेंगे, इस पूरे का नाम लिख के लास्ट में हम लिख देंगे आयन। सिद्ध यहाँ पर हमें सिर्फ आयन लिख देना है, देना है, लास्ट में हम आयन लिख देंगे। तो आगे चल के प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि कैसे लिखना है।
तो ये तो हो गई सीक्वेंस की बात कि पहले कौन सा नाम आएगा, फिर कौन सा आएगा, फिर कौन सा नाम आएगा। तो अगर हम इसको समराइज़ करें तो सबसे पहले आपको लिखना है सी, जो कि हमारे पास है केटाइन, केटाइन का नाम लिखना है। उसके बाद है एल, जो कि है लिगेंड, लिगेंड का नाम लिखना है। लिगेंड के नाम के साथ आप नंबर भी शो करेंगे कि कितने लिगेंड्स मौजूद हैं, तो सी एल। उसके बाद आपको लिखना है मेटल का नाम सी एल एम। उसके बाद आपको लिखना है लास्ट में एनाइन जो आएगा, जो भी एनाइन मौजूद होगा उसके अंदर वो आपने, अगर यहाँ पर ये सल्फेट है तो ये सल्फेट आप लास्ट में लिखेंगे, ना कि शुरू के अंदर। शुरू के अंदर आपको अब यहाँ पर ये आपके पास डायरेक्ट कॉम्प्लेक्स है, इसके अंदर केटाइन नहीं है तो ये, ये पूरा कॉम्प्लेक्स ही यहाँ पर एनाइन मौजूद है तो ये पूरा कॉम्प्लेक्स ही केटाइन हो जाएगा, तो इसीलिए हम इस पूरे कॉम्प्लेक्स का ही नाम लिखेंगे। तो इसके अंदर पहले हम लिगैंड, फिर मेटल, फिर एनाइन लास्ट में लिख देंगे। तो इस तरह से ये आपको एक याद रखना है कलमा, सी एल एम ए कलमा, जिसमें केटाइन, लिगेंड, मेटल और एनाइन। तो इस तरह से आपने सीक्वेंस में ये नाम लिखने हैं। अब ये डिस्कस करते हैं कि इनके नेम्स के अंदर क्या चेंजिंग होगी। मतलब यहाँ पर अगर केटाइन है तो केटाइन यहाँ पर क्या है, सोडियम है, तो सोडियम को हम डायरेक्ट सोडियम ही लिखेंगे या फिर इसको कुछ इसके नेम में कुछ चेंजिंग होगी। तो यहाँ पर अगर कोबाल्ट है तो ये डायरेक्ट हम कोबाल्ट ही लिख देंगे या कुछ और नेम इसका चेंज होगा। ये साइनाइड है तो इसके अंदर साइनाइड ही लिखेंगे या कुछ चेंज होगा नेमिंग के अंदर, साइनो होगा। तो इस तरह से ये हम साइनाइड नहीं लिखेंगे, इसके अंदर साइनो लिखेंगे। और यहाँ पर कोबाल्ट जो है ये इसको हम कोबाल्टेट लिखेंगे, कोबाल्टेट। तो इस तरह से ये चेंजिंग कैसे आती हैं ये हम डिस्कस करते हैं। अब naming of ligands are modified. Ligands के जो नेम है वो हम मॉडिफाई करते हैं। अब लिगेंड्स के नाम को हम कैसे मॉडिफाई करते हैं, इसकी दो कैटेगरीज हैं। एक है for negative ligands. Negative ligands के अंदर क्या चेंजिंग हम करते हैं, जब भी आपको कोई भी नेगेटिव लिगेंड अगर मिल जाए, जैसे कि यहाँ पर fluorine negative, chlorine negative, bromine negative, जब भी कोई भी नेगेटिव लिगेंड अगर मौजूद हो कॉम्प्लेक्स के अंदर तो उसके अंदर उसका जो नाम है वो आप इस तरह से लिखेंगे कि लास्ट में आप ओ लगा देंगे। लास्ट में आप उसके अंदर क्या लगा देंगे, ओ लगा देंगे। तो जिस तरह हमारे पास है फ्लोर, फ्लोरीन है तो इसको आप फ्लोरो कर देंगे, क्लोरीन नेगेटिव है तो इसको आप क्लोरो कर देंगे। तो आप आपने उसके नेम के अंदर क्या लिखना है, क्लोरो लिखना है। कहीं पर अगर फ्लोरीन आ जाए तो आपको फ्लोरो लिखना है, अगर क्लोरीन आ जाए तो क्लोरो लिखना है, ब्रोमीन आ जाए तो ब्रोमो लिखना है, और यहाँ पर ये थायोसाइनाइड आ जाए तो आपको थायोसाइनेटो लिखना है, और अगर यहाँ पर अमाइन, अमाइड आ जाए तो आपको अमाइडो लिखना है, और यहाँ पर अगर ऑक्सीलेट आ जाए तो आपको ऑक्सीलेटो लिखना है। तो ये C two O four negative two ये जो है ऑक्सीलेट होता है, तो इसको आप ऑक्सीलेटो लिखेंगे। कार्बोनेट आ जाए तो आप कार्बोनेटो लिखेंगे, और अगर ओ एच नेगेटिव आ जाए तो आप इसे हाइड्रोक्सो लिखेंगे, हाइड्रोक्सो। ये ओ एच नेगेटिव जो है ये हाइड्रोक्सो यहाँ पर लिखा जाता है। उसके बाद अगर थायोसल्फेट आ जाए तो आप इसे क्या लिखेंगे, थायोसल्फेटो। तो इस तरह से ओ आप पुट कर देंगे हर लिगेंड के लास्ट के अंदर। बाकी कुछ ऐसे लिगेंड हैं जो कि न्यूट्रल लिगेंड्स हैं, तो न्यूट्रल लिगेंड्स के जो नाम है वो ज़्यादा चेंज नहीं होते, सेम ही रहते हैं। तो यहाँ पर वाटर का सिर्फ नाम जो है नेचुरल न्यूट्रल लिगेंड्स के अंदर वाटर का नाम चेंज होता है। जैसे कि वाटर को हम क्या लिखते हैं, एक्वा लिखते हैं या फिर एक्वो लिखते हैं, एक्वो या फिर एक्वा हम वाटर को लिखते हैं। बाकी जो है ये कार्बोनिल ये सेम होगा, नाइट्रोसिल सेम होगा और अमाइन ये सेम होगा। तो इस तरह से ये जो न्यूट्रल लिगेंड्स हैं इनके नाम ज़्यादा चेंज नहीं होंगे, सिर्फ वाटर का नाम चेंज होगा। बाकी इनके अंदर आप क्या लगा देंगे, ओ लगा देंगे, जैसे कि ब्रोमो, क्लोरो, फ्रोमो, अमाइडो, ऑक्सिलेटो, इस तरह से आप इनके नाम लिखेंगे। जब भी आपको किसी कंपाउंड के अंदर अगर ये दिखें तो आप इस तरह से नाम लिखेंगे। उसके बाद आते हैं मेटल एटम के नाम के अंदर क्या चेंजिंग आएगी। मेटल जो ट्रांजिशन मेटल उसके अंदर प्रेजेंट होगा उसके अंदर क्या चेंजिंग आएगी, तो यहाँ पर देख लेते हैं। Name of metal ion, metal ion का जो नाम है वो दो तरह से हो सकता है। In case of anionic complex, anionic complex का मतलब है ऐसा कॉम्प्लेक्स जिसके अंदर एक केटाइन मौजूद है, तो उसे हम एनायोनिक कॉम्प्लेक्स कहेंगे। जिस तरह से हमने यहाँ पर देखा, यहाँ पर क्या है, ये केटाइन मौजूद है, तो अगर केटाइन पे इस पर पॉजिटिव चार्ज होगी तो इस पूरे कंपाउंड पे क्या होगी, नेगेटिव चार्ज आ जाएगी और ये क्या बन जाएगा, एनायन बन जाएगा। तो जिस भी कंपाउंड के अंदर अगर केटाइन प्रेजेंट है तो उसे हम एनायोनिक कॉम्प्लेक्स कहते हैं और ये एनायोनिक कॉम्प्लेक्स होगा। तो अगर ये पूरा कॉम्प्लेक्स जो है वो एनायोनिक है तो इसके अंदर हम जो मेटल आयन का जो नाम है वो लिखेंगे तो उसको हम क्या करेंगे, उसके अंदर जो भी मेटल नाम के अंदर अगर आई यू एम या फिर यू एम लास्ट में है उस मेटल नाम के अंदर, जैसे कि एल्यूमिनियम और यहाँ पर कॉपरनिशियम, इस तरह से ये जो अगर नाम आ जा आ जाता है, आई यू एम आ जाता है, तो इसको हम ड्रॉप कर देंगे, रिमूव कर देंगे, आई यू एम को रिमूव करके एट लगा देंगे। जैसे कि एल्यूमिनियम होगा तो हम आई यू एम निकाल के एल्यूमिनेट कर देंगे। कोबाल्ट होगा तो उसके अंदर आई यू एम नहीं है तो हम डायरेक्ट ए टी ही लगाकर उसको कोबाल्टेट कर देंगे। तो यहाँ पर अगर देखें कॉपर है तो इसको हम क्यूपरेट कर देंगे। कॉपर जो है इसका नाम जो है वो क्यू क्यूपरेट हम कर देंगे यहाँ पर और ए टी ई लगाकर। उसके बाद कोबाल्ट है तो इसको हम कोबाल्टेट कर देंगे। तो इस तरह से जब भी एनायोनिक कॉम्प्लेक्स हो, मतलब जिसके अंदर केटाइन मौजूद हो, तो उसके अंदर हम क्या करेंगे, ये जो नाम है मेटल एटम का इसको थोड़ा सा चेंज करके उसमें ए टी ई ऐड कर देंगे। लेकिन अगर कैटायोनिक कॉम्प्लेक्स है, इसका मतलब है उसके अंदर क्या प्रेजेंट होगा, एनायन प्रेजेंट होगा। तो यहाँ पर ये हमारे पास कौन सा कॉम्प्लेक्स है, ये कैटायोनिक कॉम्प्लेक्स है, इसके अंदर ये एनायन प्रेजेंट है तो एनायन पर नेगेटिव चार्ज और इस पूरे कंपाउंड पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगी, इसीलिए हम इसको कैटायोनिक कॉम्प्लेक्स कहेंगे। अब ये कैटायोनिक कॉम्प्लेक्स है तो इसके अंदर जो नाम आएगा वो वही सेम नाम आएगा, जैसे कि कॉपर, कॉपर का नाम क्या है, कॉपर ही है इंग्लिश में, तो हम इंग्लिश नेम ही लिखेंगे इसके अंदर अगर कैटायोनिक कॉम्प्लेक्स मौजूद है तो। तो कैटायोनिक कॉम्प्लेक्स में वही सेम नाम जैसे कि कॉपर का कॉपर और कोबाल्ट का कोबाल्ट ही लिखेंगे। लेकिन अगर यही कॉपर और कोबाल्ट अगर इसके अंदर आ जाएं, एनायोनिक कॉम्प्लेक्स के अंदर आ जाएं, तो उसको हम कोबाल्टेट और क्यूपरेट लिखेंगे। तो समझ में आ गया। आगे चलते हैं। अब हम नाम लिखना शुरू करते हैं, किस तरह से यहाँ पर नाम इनके हम लिख सकते हैं। सारे रूल्स आपको वहीं पर याद हो जाएंगे और सारे रूल्स आप यहाँ पर रिकॉल करके आप इनकी प्रैक्टिस यहाँ पर हम करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं।
आइए फिर नेमिंग करते हैं इन coordination compounds की। हमारे पास कुछ coordination compounds दिए हुए हैं बुक में, उनकी नेम्स भी बुक में लिखे हुए हैं, लेकिन वो नेम्स कैसे आए हैं और उन आ, ये नाम हम खुद से कैसे लिख सकते हैं ये हम यहाँ पर देखने वाले हैं। हम आपको जो है ये पूरा समझाते हैं और यहाँ पर हम जो है इनके नेम्स लिखेंगे। तो ये एक गेम की तरह है, सिर्फ आपको ये कैसे खेलते हैं ये गेम ये सीखनी है। तो गेम की तरह आइए इस गेम को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसमें हम देखेंगे कि इसका कोऑर्डिनेशन स्फीयर क्या है। तो सबसे पहला जो कंपाउंड है इसका कोऑर्डिनेशन स्फीयर आपको दिख रहा है, इसमें सबसे पहले कॉपर का आइटम है, उसके बाद ये हमारे पास अमाइन है और उसके बाद ये फोर अमाइन है और यहाँ पर ये बंद है। उसके बाद हमारे पास आ रहा है सल्फेट, तो इसको सल्फेट कहते हैं, इसको अमाइन कहते हैं और ये कॉपर है। अब इसमें हम इन, इसका नाम जो है वो कैसे लिखेंगे, तो इसमें देखें सबसे पहले हमारे पास जो रूल है वो कहता है कि आप सबसे पहले केटाइन का नाम लिखें। तो आपको रूल याद है ना, कलमा सी एल एम ए, तो केटाइन, लिगेंड और मेटल आयन और एनाइन। तो सबसे पहले केटाइन का नाम लिखें। केटाइन इसमें क्या है, इसमें हमारे पास कोई केटाइन नहीं है, सिंपल कोई भी सिंपल केटाइन नहीं मौजूद है। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, ये हमारे पास एनाइन है तो ये पूरा केटाइन बन जाएगा, ये केटायोनिक कॉम्प्लेक्स है। ये पूरा कॉम्प्लेक्स क्या है, केटायोनिक कॉम्प्लेक्स है। तो इसीलिए हम सबसे पहले इसमें इस पूरे कॉम्प्लेक्स का नाम लिखेंगे और कॉम्प्लेक्स में भी सबसे पहले लिगेंड का नाम आता है। तो लिगेंड का नाम क्या है, लिगेंड यहाँ पर है अमाइन, तो हम यहाँ पर अमाइन रख देंगे, अमाइन नाम लिखेंगे। लेकिन उससे भी पहले लिगेंड का जो है कितने लिगेंड्स मौजूद हैं उसका एक प्रीफिक्स लगाना है। तो यहाँ पर चार लिगेंड्स हैं, चार अमाइन मौजूद हैं, तो हम इसको इस अमाइन को कहेंगे टेट्रा अमाइन। तो आपको याद है ड्राई ट्राई टेट्रा, तो यहाँ पर चार को हम टेट्रा कहते हैं ग्रीक प्रीफिक्स में। तो यहाँ पर अमाइन की जगह हम यहाँ पर ट्राई टेट्रा अमाइन लिखेंगे। तो सबसे पहले इसके नाम में टेट्रा अमाइन, उसके बाद आपको लिखना है मेटल का नाम, और यहाँ पर मेटल का नाम क्या है, कॉपर है। अब देखें एक रूल था मेटल का नाम लिखने का कि जब भी केटायोनिक कॉम्प्लेक्स हो तो आप मेटल का नाम जो है इंग्लिश में लिखें और एनायोनिक कॉम्प्लेक्स हो तो आप उसका नाम जो है वो एट लगा कर लिखें। तो ए टी ई जब तब लगाते हैं जब एनायोनिक कॉम्प्लेक्स हो। तो ये कौन सा कॉम्प्लेक्स है, ये हमारे पास एनायन मौजूद है, इसमें यहाँ पर इस पर नेगेटिव चार्ज है तो इस पूरे पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और ये केटायोनिक कॉम्प्लेक्स है। तो केटायोनिक कॉम्प्लेक्स में हम जो मेटल का नाम है वो सिंपल से लिखते हैं। तो यहाँ पर हम सिंपल इंग्लिश में लिखेंगे, कॉपर का नाम इंग्लिश में कॉपर ही होता है तो सिंपल हम कॉपर यहाँ पर लिखेंगे, टेट्रा अमाइन कॉपर। उसके बाद हमें लिखना है इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट। कॉपर की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो हमें ब्रैकेट में लिखनी है, तो हम यहाँ पर एक ब्रैकेट छोड़ देते हैं, उसके बाद हम जो है कॉपर की लिखेंगे। लेकिन यहाँ पर ये आयन जो है ये हमें लास्ट में इसका नाम लिखना था, तो हम यहाँ पर लास्ट में यहाँ पर सल्फेट जो है ये कितने सल्फेट हैं ये भी नंबर भी नहीं लिखना है, हमें सिर्फ डायरेक्ट से यहाँ पर सल्फेट लिखना है। तो यहाँ पर सल्फेट लिखेंगे।
ये हमारे पास आ गया सल्फेट। अब इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालते हैं कॉपर की। तो कॉपर की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी, तो हमें देखना है कि सबसे पहले यहाँ पर अमाइन की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है। तो अमाइन की ऑक्सीडेशन स्टेट इस कंपाउंड के अंदर है ज़ीरो, क्योंकि ये पूरा एक न्यूट्रल कंपाउंड है, न्यूट्रल लिगेंड है, तो इसके अंदर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो ज़ीरो होगी। अब यहाँ पर सल्फेट की देखते हैं, तो सल्फेट की यहाँ पर जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो है माइनस टू, आपको पता है। तो अगर आपको ये याद नहीं है तो आप यहाँ से तो एस ओ फोर का आप स्ट्रक्चर बनाएं और उससे आपको इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट पता चल जाएगी। तो सबसे पहले आप सल्फ़र बनाएं। अब यहाँ पर सल्फ़र जो है इसके चार, इसके पास चार ऑक्सीजन जो है वो बॉन्डेड हैं, तो आप यहाँ पर एक ऑक्सीजन, यहाँ पर दूसरा ऑक्सीजन, यहाँ पर तीसरा ऑक्सीजन, यहाँ पर चौथा ऑक्सीजन। अब यहाँ पर सल्फ़र जो है वो दो ऑक्सीजन के साथ दो बॉन्ड बनाएगा और यहाँ पर ये दो ऑक्सीजन जो है इसके साथ, अब इसमें सल्फ़र की जो ऑक्सीडेशन स्टेट होगी वो प्लस सिक्स होगी। तो यहाँ पर देखें प्लस सिक्स में इसने छः बॉन्ड जो है वो बना दिए हैं, छः ही बॉन्ड। यहाँ पर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट जो है अब ये माइनस टू थी तो ये दोनों सेटिस्फाई हो गई। यहाँ पर देखें इसकी माइनस टू है लेकिन ये एक बॉन्ड बना रहा है तो इसकी अब माइनस वन जो है अभी रहती है, और यहाँ पर भी इस ऑक्सीजन की माइनस वन रहती है, तो टोटल इस पूरे कंपाउंड पर जो ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगी वो माइनस टू हो जाएगी। तो एस ओ फोर माइनस टू यहाँ पर हमारे पास आ गई है। तो अब एस ओ फोर यहाँ पर इसकी माइनस टू है तो यहाँ पर इस कॉपर की जो होगी वो इन एडिटिव इन्वर्स कर दें तो इसकी होगी प्लस टू। तो यहाँ पर इसकी माइनस टू है, इसकी प्लस टू हो गई। अब प्लस टू जो है ये हम यहाँ पर लिख देंगे और इसे रोमन लेटर्स में लिखना है आपने, तो यहाँ पर हम दो रोमन लेटर्स में टू लिख देंगे। ये पूरा जो नाम हो गया है tri amine, tri amine sorry tetra amine होगा यहाँ पर। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं tetra amine, tetra amine copper और ये हमारे पास टू सल्फेट, ये इसका नाम हो गया। नंबर टू पे आ जाएं, C R H two O four C L two N O three. तो अब इसका, इसकी नेमिंग हम कैसे करेंगे, तो सबसे पहले आप देखें इसमें कोई सिंपल जो है वो कैटाइन मौजूद है, इसमें कोई सिंपल कैटाइन नहीं है यहाँ पर। तो हम क्या करेंगे, इसमें सबसे पहले इस कॉम्प्लेक्स का नाम लिखेंगे। कॉम्प्लेक्स में भी सबसे पहले हम लिगेंड का नाम लिखेंगे। लिगेंड के अंदर जो है हमारे पास दो लिगेंड्स हैं, एक हमारे पास है एच टू ओ और एक है सी एल टू, क्लोरीन और हमारे पास वाटर। तो वाटर को जो जब भी वाटर लिगेंड बनता है तो वाटर का नाम हम एक्वा लिखते हैं और साथ में क्लोरीन जब लिगेंड बनता है तो इसका नाम हम क्लोरो लिखते हैं। तो यहाँ पर हम एक्वा और क्लोरो का नाम यूज़ करेंगे। अब पहले नाम किसका आएगा, वाटर का आएगा, एक्वा का आएगा या फिर क्लोरीन का आएगा। तो इसके लिए हमने एक रूल था हमारा कि अल्फ़ाबेटिकली आप सिलेक्ट करें, जिसका नाम अल्फ़ाबेट में सबसे पहले आए आप उसको पहले लिखें। तो सबसे पहले हमारे पास एक्वा के अंदर ए जो है ये क्लोरीन में सी से पहले आता है ए, तो क्लोरीन यहाँ पर सी से आता है और एक्वा ए से आता है, तो हम पहले ए वाला चूज़ करेंगे, मतलब पहले हम नाम एक्वा का लिखेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास एक्वा कितने हैं, हमारे पास फोर एक्वा हैं, तो हम लिखेंगे टेट्रा एक्वा, यहाँ पर टेट्रा एक्वा लिखेंगे। और उसके बाद जो है वो क्लोरो लिखेंगे, तो यहाँ पर हमारे पास क्लोरो है, टेट्रा सॉरी टेट्रा एक्वा लिखते हैं, A Q U tetra aquo, aquo या फिर एक्वा भी लिख सकते हैं, तो टेट्रा एक्वा क्लोरो। और यहाँ पर क्रोमियम का नाम अब कौन सा आएगा, क्योंकि ये कैटायनिक कॉम्प्लेक्स है, इसके अंदर ये पूरा कैटायन है, तो इसीलिए हम इंग्लिश नेम लिखेंगे क्रोमियम का, और सेम क्रोमियम ही आएगा, क्रोमेट नहीं आएगा, क्योंकि क्रोमेट तब आता है जब एनायोनिक कॉम्प्लेक्स हो, उसके अंदर पहले कैटायन मौजूद हो और पूरा कॉम्प्लेक्स एनायोनिक हो। यहाँ पर ये कैटायनिक है तो हम क्रोमियम लिखेंगे, तो यहाँ पर हमारे पास ये पूरा क्रोमियम आ गया। उसके बाद है एन ओ थ्री है, तो इसका नाम जो है वो हम पूरा सेम टू सेम नाइट्रेट लिख देंगे। अब यहाँ पर ये नाइट्रेट है तो ये हम नाइट्रेट सेम लिखेंगे, लेकिन उससे पहले हमारे पास इसकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पर हम लिखते हैं, तो ऑक्सीडेशन स्टेट बाद में निकालते हैं, पहले इसका नाइट्रेट लिख देते हैं। तो यहाँ पर नाइट्रेट हमने लिख दिया और अब इसकी जो है ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड करते हैं। तो अब क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट कहाँ से हमें मिलेगी, तो क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट जो है यहाँ से हम मिलेगी, यहाँ पर क्योंकि इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट तो ज़ीरो है और यहाँ पर क्लोरीन की भी ऑक्सीडेशन स्टेट ज़ीरो है क्योंकि गैस के फॉर्म में है। तो यहाँ पर न-, यहाँ पर नाइट्रेट की जो है ये ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, इसकी है माइनस थ्री, क्योंकि नाइट्रोजन जो है ये तीन ऑक्सीजन के साथ बॉन्डेड है, हर ऑक्सीजन के साथ एक एक बॉन्ड बनाएगा, तो ये बाकी जो है हर ऑक्सीजन पे माइनस वन चार्ज आ जाएगी और इस पूरे कंपाउंड पर माइनस थ्री चार्ज आ जाएगी। तो अब यहाँ पर माइनस थ्री है तो इसको एडिटिव इन्वर्स कर दें, यहाँ पर कितनी होगी, प्लस थ्री होगी, तब जाके ये कंपाउंड न्यूट्रल बनेगा। तो यहाँ पर क्रोमियम की कितनी है, प्लस थ्री, तो यहाँ पर हम, अ, जो है वो थ्री लिख देंगे और यहाँ पर इसकी हमने प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट लिख दी। अब ये पूरा जो नाम है इस कंपाउंड का आ गया है tetra aqua chloro chromium three nitrate. अब नंबर थ्री पे आते हैं, यहाँ पर पोटेशियम जो है ये हमारे पास एक एन, अ, केटाइन आ गया है। अब ये केटाइन आ गया है तो ये पूरा कंपाउंड कौन सा हो गया है, एनायोनिक कंपाउंड हो गया है। तो एनायोनिक कॉम्प्लेक्स के अंदर हम जो है, अ, जो आयरन होगा इसका नाम क्या लिखेंगे, इसका नाम लिखेंगे फेरेट। तो यहाँ पर, अ, यहाँ पर फेरेट जो है ये इसका, अ, जो लैटिन नाम है उससे हमने दिया है, इस फेरेट ए टी ई लगा देंगे साथ में। तो सबसे पहले हम लिगेंड का, सबसे पहले हम केटाइन का नाम लिखेंगे, उसके बाद लिगेंड का लिखेंगे, उसके बाद इसका लिखेंगे। तो केटाइन कौन सा है इसमें, केटाइन है पोटेशियम, तो केटाइन का सेम हम पोटेशियम लिख देंगे। तो पोटेशियम, अब यहाँ पर पोटेशियम है। उसके बाद है लिगेंड, तो लिगेंड का नाम कौन सा है, यहाँ पर है साइनाइड है। तो साइनाइड क्या होगा, साइनो बन जाएगा, सियानो। तो हम यहाँ पर साइनो लिख देंगे, C Y A N O, cyano. और कितने साइनो, हेक्सा साइनो है, तो सिक्स साइनो है, तो हमने सॉरी यहाँ पर हेक्सा लिखना भूल गए, तो हम हेक्सा लिखेंगे, हेक्सा साइनो, पोटेशियम हेक्सा साइनो। और उसके बाद ये फे, फेरिक हमारे पास है, आयरन है, फेरिक है, तो इसे हम क्या लिखें, लिख देंगे, फेरेट लिख देंगे। तो अब यहाँ पर लिखते हैं फेरेट।
और अब यहाँ पर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट लिखेंगे हम इस ब्रैकेट में। अब ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड कैसे करेंगे? यहाँ पर जो साइनाइड है इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है? इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट है माइनस वन, क्योंकि यहाँ पर कार्बन की वैलेंसी जो है वो फोर है जबकि नाइट्रोजन की थ्री है, तो तीन बॉन्ड बनाएंगे, बाकी वन बच जाएगी, तो माइनस वन इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट है। और यहाँ पर छः साइनो हैं तो यहाँ पर माइनस सिक्स जो है ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगी। और पोटेशियम की कितनी है, यहाँ पर प्लस वन है, तो यहाँ पर हमारे पास फोर को पोटेशियम है, तो यहाँ से प्लस फोर ये हो जाएगी, प्लस फोर और यहाँ से माइनस कर देंगे तो यहाँ पर इसकी माइनस टू बच जाएगी और माइनस टू इस पूरे कंपाउंड पर है। अब माइनस टू है तो यहाँ पर इसकी कितनी हो जाएगी, आयरन की हो जाएगी प्लस टू, तो प्लस टू यहाँ पर हम लगा देंगे टू, और ये हमारे पास जो है इसका नाम बन गया है पोटेशियम हेक्सासाइनोफेरेट टू। तो इस तरह से इसके नाम हम लिख सकते हैं। उसके बाद आते हैं नंबर फोर पे। इसमें हमारे पास है प्लेटिनियम और साथ में ये हमारे पास पूरा ऑर्गेनिक कंपाउंड है। इस ऑर्गेनिक कंपाउंड का नाम है इथाइलिन डायमाइन, इथाइलिन डायमाइन और यहाँ पर हमारे पास क्लोरीन है जो कि एनाइन है। तो आइए इसका नाम लिखते हैं। तो सबसे पहले हम लिगेंड का नाम इसमें लिखेंगे और लिगेंड का नाम क्या है, इथाइलिन डायमाइन। अब हमने एक रूल हमने पढ़ा था कि जब भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं तो उसका नंबर बताने के लिए हम बिस, ट्रिस और टेट्राकिस यूज़ करते हैं। तो ये नंबर होते हैं बिस, ट्रिस और टेट्राकिस। तो यहाँ पर हम जो है ट्राइस यूज़ करेंगे, ट्रिस। तो इथाइलिन डायमाइन है तो हम क्या लिखेंगे, ट्रिस इथाइलिन डायमाइन। तो यहाँ पर आएगा ट्रिस इथाइलिन डायमाइन, तो यहाँ पर आ गया ट्रिस इथाइलिन डायमाइन। उसके बाद हमारे पास है प्लेटिनियम, तो इसको हम लिख देंगे प्लेटिनियम सेम टू सेम, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास इंग्लिश नेम आएगा, क्योंकि ये कौन सा है, कैटायोनिक कॉम्प्लेक्स है, तो इंग्लिश नेम आएगा, तो हम यहाँ पर प्लेटिनियम लिख देंगे सेम प्लेटिनियम। और उसके बाद हमारे पास है क्लोरीन है, तो हम यहाँ पर सेम क्लोरी क्लोराइड लिख देंगे, तो यहाँ पर ये क्लोराइड आ जाएगा। और यहाँ पर इस ब्रैकेट में हम इसका प्लेटिनियम की जो है वैलेंसी लिखेंगे और उसके बाद यहाँ पर क्या आ जाएगा, क्लोराइड आ जाएगा, तो C H L O R I chloride यहाँ पर आ गया। अब इसकी वैलेंसी यहाँ पर क्या होगी, तो वैलेंसी फाइंड करने के लिए हम देखेंगे कि यहाँ पर सबसे पहले इसकी जो वैलेंसी है लिगेंड की वो क्या है, ज़ीरो है। ये पूरा कंपाउंड न्यूट्रल है तो इसकी वैलेंसी ज़ीरो है। क्लोरीन की है नेगेटिव, तो यहाँ पर फोर क्लोरीन है, यहाँ पर माइनस फोर जो है इस पर चार्ज आ गई। अब प्लेटिनियम की क्या होगी, इसकी प्लस फोर हो जाएगी, एडिटिव इन्वर्स कर देंगे तो प्लस फोर हो जाएगी। अब यहाँ पर प्लस फोर हमने इसकी लिख दी। उसके बाद जो कंपाउंड है वो है C O N H three three N O two three. तो यहाँ पर ये हमारे पास जो कंपाउंड है इसके अंदर दो लिगेंड्स हैं, बाकी एनाइन और कैटाइन कोई नहीं है, तो यहाँ पर हम इस पर कुछ नहीं लिखेंगे। आइए सबसे पहले हम इसमें लिगेंड को लिखेंगे। तो लिगेंड सबसे पहले इसमें कौन सा है, अमाइन है, और उसके बाद जो है वो नाइट्रेट है। तो यहाँ पर हम जो है इसमें क्या करेंगे, अमाइन को पहले लिखेंगे या नाइट्रेट को, तो इसमें हम डिस्कस करेंगे अल्फ़ाबेटिकली। तो अमाइन में ए जो है वो पहले आता है, इसलिए पहले हम अमाइन लिखेंगे। कितने अमाइन है, थ्री है तो ट्राई अमाइन, तो यहाँ पर ये ट्राई अमाइन आ गया। उसके बाद इसमें आएगा नाइट्रो। नाइट्रो कितने हैं, थ्री हैं। देखें नेगेटिव जो होते हैं हमारे पास लिगेंड, उसको हम नाइट ओ ओ लगा देते हैं, नाइट्रो कर देते हैं, क्लोरो कर देते हैं, तो इस तरह से ये नाइट्रो हो जाएगा। और कितने ट्राई नाइट्रो है, तीन नाइट्रो हैं, तो हम यहाँ पर लिख देंगे ट्राई नाइट्रो, और ये ट्राई नाइट्रो हो गया। उसके बाद यहाँ पर कोबाल्ट है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे सेम कोबाल्ट। अब देखें ये एनायोनिक कॉम्प्लेक्स है या कैटायोनिक है, तो यहाँ पर ये ना ही कैटायोनिक कॉम्प्लेक्स है ना ही एनायोनिक कॉम्प्लेक्स है, क्योंकि इसके ऊपर ना ही कोई कैटायन है ना ही कोई एनायन है, तो इसीलिए ये क्या है, न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है। तो न्यूट्रल जब भी कॉम्प्लेक्स होता है तो उसके अंदर हम इंग्लिश नेम ही लिखते हैं, एट वाला नेम नहीं लगाते, जैसे कॉपरेट या फिर कोबाल्टेट वाला नेम नहीं लगाएंगे, यहाँ पर सिंपल हम कोबाल्ट लिखेंगे। तो यहाँ पर सिंपल कोबाल्ट हमने लिख दिया। उसके बाद इसकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट लिखेंगे। अब ऑक्सीडेशन स्टेट इसकी क्या होगी, तो यहाँ पर अमाइन जो है ये तो न्यूट्रल है, इसकी ज़ीरो है, जबकि यहाँ पर इसकी माइनस वन चार्ज है, माइनस वन है, तीन हमारे पास मौजूद है नाइट्रो, तो कितनी होगी, माइनस थ्री हो जाएगी, और यहाँ पर कोबाल्ट की प्लस थ्री हो जाएगी, तो यहाँ पर प्लस थ्री हमने लिख दिया। उसके बाद हमारे पास ये जो कंपाउंड है ये है जिंक वाला, इसमें ओ एच मौजूद है। ओ एच को हम लिखते हैं हाइड्रोक्सो, तो यहाँ पर हम लिख देंगे हाइड्रोक्सो, और यहाँ पर फोर हैं तो हम लिख देंगे टेट्रा हाइड्रोक्सो, टेट्रा हाइड्रोक्सो हमारे पास आ गया। उसके बाद हमारे पास ये जो जिंक है, अब देखें इस पे इसके ऊपर एक चार्ज आ रही है, चार्ज आ रही है, नेगेटिव चार्ज है, तो इसका मतलब है ये कौन सा कॉम्प्लेक्स है, एनायोनिक कॉम्प्लेक्स है। यहाँ पर कोई एनाइन लगा होता, यहाँ पर कोई कैटाइन लगा होता तो भी इस पर नेगेटिव चार्ज होती, और ये तो एनायोनिक कॉम्प्लेक्स है, इसीलिए हम जिंक को जो है वो एट लगा देंगे और जिंकेट बन जाएगा। तो यहाँ पर हम लिख देंगे जिंकेट, तो यहाँ पर ये हमारे पास आ गया जिंकेट। अब इसके अंदर हमें इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट लिखनी है, तो ऑक्सीडेशन स्टेट इसकी फाइंड करेंगे तो ओ OH जो है यहाँ पर हमारे पास ओ OH की ओ OH की जो है ऑक्सीडेशन स्टेट वो माइनस वन है, यहाँ पर फोर ओ एच हैं तो इसकी टोटल माइनस फोर हो जाएगी। अब इसमें माइनस टू जो है ये पूरे कंपाउंड पर लगी हुई है, तो यहाँ पर जिंक की कितनी होगी, प्लस टू, क्योंकि माइनस फोर है ना, माइनस फोर से प्लस टू जो है वो कैंसिल होंगे तो माइनस टू आएंगे, तो इस तरह से यहाँ पर इसकी प्लस टू जो है वो ऑक्सीडेशन स्टेट होगी। उसके बाद हमारे पास लास्ट कंपाउंड है, इसके अंदर देखें कि लिगेंड कौन है, तो लिगेंड जो है इसमें ई एन लिखा हुआ है। ई एन जो है ये एक सिंबल है जिससे इसका मतलब है इथाइलिन डायामाइन। तो यहाँ पर वही सेम कंपाउंड है जो कि ऑर्गेनिक कंपाउंड ऊपर था। तो अब यहाँ पर इथाइलिन डायामाइन कितने हैं, दो हैं, तो यहाँ पर हम लगा देंगे बिस, बी I S, क्योंकि ऑर्गेनिक कंपाउंड है तो बिस इथाइलिन डायामाइन, तो बिस इथाइलिन डायामाइन, और उसके बाद हम जो है इसमें लिख देंगे तो यहाँ पर हमारे पास है कॉपर। अब कॉपर जो है यहाँ पर ये आ, क्या है, ये एक कैटायोनिक कॉम्प्लेक्स है। तो कैटायोनिक कॉम्प्लेक्स है तो हम क्या करेंगे, यह यही सेम जो है कॉपर का नाम कॉपर ही लिख देंगे इंग्लिश में। तो यहाँ पर ये कॉपर लिख लिख दिया, एट नहीं लगेगा, क्यूपरेट नहीं लगेगा, क्योंकि क्यूपरेट जो है वो एनायोनिक कॉम्प्लेक्स के अंदर लगता है। ये क्या है, कैटायोनिक कॉम्प्लेक्स है क्योंकि इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है। अब ये इथाइलिन डायामाइन क्या है, यहाँ पर इथाइलिन डायामाइन पर जो है ज़ीरो कोई भी चार्ज नहीं है, और यहाँ पर जो है टोटल कंपाउंड पे प्लस टू है, प्लस टू है तो यहाँ पर जो है ये कितनी आ जाएगी, प्लस टू आएगी इस कॉपर पे। ये प्लस टू इस कॉपर पे है तभी इस कंपाउंड पूरे पे आ गई है। तो यहाँ पर कॉपर की कितनी है ऑक्सीडेशन स्टेट, प्लस टू है। तो इस तरह से ये और एक हमारे पास एक और लास्ट रूल हमने पढ़ा था कि जब भी किसी कंपाउंड पे किसी कॉम्प्लेक्स पे चार्ज लगी हो तो हमें क्या करना है, लास्ट में आयन लिख देना है। तो यहाँ पर हम लास्ट में आयन लिख देंगे और यहाँ पर भी हम आयन लिख देंगे। तो इसका नाम हो जाएगा टेट्राहाइड्रोक्सो जिंकेट टू आयन और यहाँ पर bis ethylene diamine copper two ion. तो इस तरह से इसके नाम यहाँ पर हो जाएंगे। अब हम सेल्फ असेसमेंट के क्वेश्चंस जो है इनको सॉल्व करते हैं। चार क्वेश्चंस हैं हमारे पास, इसमें भी हमें कॉम्प्लेक्सेस के नाम लिखने हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला कॉम्प्लेक्स है P T H two O five C L और यहाँ पर हमारे पास एनाइन लगा हुआ है एन ओ थ्री। ये थ्री जो है वो थ्री टाइम्स एनाइन है, मतलब तीन जो है वो एन ओ टू इसके साथ लगे हुए हैं। तो अब हमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, केटाइन का नाम लिखेंगे। तो ये पूरा केटाइन है, इसका नाम लिखेंगे, लिगैंड से स्टार्ट करेंगे। लिगैंड लिगैंड जो है इसमें कौन है, एक वाटर है और एक है क्लोरीन। तो वाटर को हम क्या लिखते हैं, एक्वा। और यहाँ पर कितने वाटर हैं, पाँच फाइव मॉलिक्यूल्स हैं वाटर के। तो हम क्या करेंगे, पेंटा लिख देंगे, पेंटा एक्वा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे पेंटा एक्वा, पेंटा एक्वा। और उसके बाद हमारे पास है क्लोरो। तो यहाँ पर ये दूसरा लिगेंड है, इसको हम क्लोरो लिखेंगे। अब देखें अल्फ़ाबेटिकली चूज़ करना है। अगर ये क्लोरीन अल्फ़ाबेटिकली पहले आ, आ रहा होता तो हम इसको पहले क्लोरीन को लिखते, उसके बाद वाटर को एक्वा को लिखते। तो यहाँ पर एक्वा ए से आ रहा है, मतलब पहले आ रहा है, तो हम पहले हमने ये लिखा है। उसके बाद प्लेटिनियम लिखेंगे। अब देखें ये क्या है, एक एनायोनिक एक कैटायोनिक कॉम्प्लेक्स है। तो कैटायोनिक कॉम्प्लेक्स में हम इंग्लिश नेम ही लिख देते हैं। तो यहाँ पर हम प्लेटिनियम सेम टू सेम लिख देंगे। तो यहाँ पर प्लेटिनियम। उसके बाद हमारे पास है इसकी वैलेंसी यहाँ पर लिखेंगे। और ये क्या है, ये हमारे पास नाइट्रेट है। तो अब तीन नाइट्रेट हैं तो ये ट्राई नाइट्रेट हम नहीं लिखेंगे, ये same to same single nitrate लिखेंगे। जब भी कैटाइन या एनाइन का नंबर ज़्यादा हो तो आप वो नंबर शो नहीं करेंगे, कैटाइन और एनाइन का नंबर शो नहीं किया जाता। हम सिंपल यहाँ पर लिख देंगे नाइट्रेट। तो यहाँ पर ये नाइट्रेट आ गया। अब इसकी वैलेंसी चेक करें तो यहाँ पर क्लोरीन की नाइट्रेट की जो वैलेंसी है वो क्या है, नाइट्रेट की वैलेंसी है माइनस वन। अब माइनस वन है तो ये तीन नाइट्रेट है, माइनस थ्री हो जाएगी, और क्लोरीन पे माइनस वन है तो ये टोटल कितनी हो गई, माइनस फोर। अब माइनस फोर हो गई तो यहाँ पर ये वाटर क्या है, वाटर इस पर कोई चार्ज नहीं है। अब इसकी इन दोनों की कितनी हो गई, माइनस फोर हो गई, तो प्लेटिनियम की कितनी होगी, प्लस फोर हो जाएगी। तो यहाँ पर ये टोटल माइनस फोर और प्लेटिनियम की प्लस फोर, तो हम यहाँ पर प्लस फोर लगा देंगे। तो इस तरह से ये हमारे पास इसकी वैलेंसी आ गई। उसके बाद नंबर टू पे आते हैं, इसमें है chromium N H three amine है और यहाँ पर फोर अमाइन है, तो हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले टेट्रा अमाइन लिख देंगे। तो ये है टेट्रा, सॉरी are नहीं आएगा, टेट्रा अमाइन। और उसके बाद हमारे पास जो है ये क्रोमियम का नाम लिखेंगे। क्रोमियम क्या है, ये हमारे पास आ, क्योंकि ये एक कैटायोनिक कॉम्प्लेक्स है तो कैटायोनिक कॉम्प्लेक्स के अंदर हम क्या लिखेंगे, सेम नाम जो है इंग्लिश के अंदर लिख देंगे। तो यहाँ पर क्रोमियम है, हम क्रोमियम सेम टू सेम लिख देंगे। तो यहाँ पर आ गया क्रोमियम। और उसके बाद यहाँ पर जो है क्रोमियम की वैलेंसी लिखनी है, यहाँ पर वैलेंसी लिखेंगे। और यहाँ पर आयन है तो इसीलिए यहाँ पर आयन लिख देंगे। तो इस तरह से ये बन गया। और उसके बाद जो है तो क्या आएगी यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट, अब इसकी यहाँ पर ज़ीरो है तो ये जो ऑक्सीडेशन स्टेट है ये पूरी इस क्रोमियम पे आ जाएगी, मतलब प्लस थ्री जो है ये क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट होगी। उसके बाद हम नेक्स्ट पे आते हैं जिसमें हमारे पास एक केटाइन मौजूद है। अब केटाइन मौजूद है तो ये एनायनिक कॉम्प्लेक्स है। कौन सा कॉम्प्लेक्स है, इस पर पॉजिटिव चार्ज है तो इस पूरे पर नेगेटिव चार्ज होगी और नेगेटिव होगी तो ये एनायनिक कॉम्प्लेक्स कहलाएगा। अब एनायनिक कॉम्प्लेक्स के अंदर हम जो है सबसे पहले केटाइन का नाम लिखेंगे जो कि है पोटेशियम। नंबर नहीं बताना है, सिर्फ पोटेशियम हमें लिखना है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे पोटेशियम। उसके बाद हमारे पास लिगेंड का नाम लिखना है। लिगेंड क्या है यहाँ पर, सियानो, तो यहाँ पर साइनो हम लिख देंगे, साइनो। और सॉरी यहाँ पर टेट तीन है, चार हैं तो क्या आएगा, टेट्रा साइनो, तो सॉरी यहाँ पर लिखेंगे टेट्रा साइनो और ये टेट्रा साइनो। उसके बाद हमारे पास है कॉपर, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, कॉपर नहीं लिखेंगे बल्कि क्यूपरेट लिखेंगे, क्योंकि एनायनिक कॉम्प्लेक्स है। तो एनायनिक कॉम्प्लेक्स के अंदर हम क्या लिखते हैं, जो है ए टी ई लगाकर हम नेम लिखते हैं। तो कॉपर का क्या हो जाएगा, क्यूपरेट, तो यहाँ पर हम लिख देंगे क्यूपरेट। और उसके बाद हम यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट लिखेंगे, क्योंकि अब यहाँ पर क्या है, इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड करनी है। तो पोटेशियम के ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस वन और दो हैं तो ये प्लस टू हो जाएगी दोनों की। अब साइन साइनाइड पे क्या है, माइनस वन है, टोटल फोर साइनाइड है तो यहाँ पर कितनी हो जाएगी, माइनस फोर हो जाएगी। तो माइनस फोर और ये प्लस टू कैंसिल हो जाएंगे दो, बाकी दो बचेंगे माइनस टू। अब माइनस टू तो इस कॉपर की कितनी आ जाएगी, प्लस टू, ये माइनस टू है तो कॉपर की प्लस टू हो जाएगी, तभी ये आपस में न्यूट्रल होगा। तो यहाँ पर कॉपर की कितनी आ गई है, प्लस टू, तो यहाँ पर हम दो लिख देंगे। उसके बाद हमारे पास लास्ट है ए ए ए एल है एल्यूमिनियम और एफ है फ्लोरीन। तो एल्यूमिनियम और फ्लोरीन ये दोनों आपस में जो है यहाँ पर आ, अब देखें यहाँ पर ब्रैकेट नहीं लगी हुई, तो फ्लोरीन अगर ब्रैकेट नहीं लगी हुई फिर भी ये अंडरस्टूड है कि ये क्या होगा, ये एक हमारे पास लिगेंड है। तो अब एल्यूमिनियम जो है ये सेंट्रल एटम है और ये लिगेंड है। अब इस लिगेंड के अंदर हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिगेंड का पहले नाम लिखेंगे जो को है फ्लोरो, तो यहाँ पर हम लिख देंगे फ्लोरो। कितने फ्लोरो हैं, हेक्सा छः हैं, तो हम लिख देंगे हेक्सा फ्लोरो, हेक्सा फ्लोरो। और उसके बाद एल्यूमिनियम है। अब देखें ये नेगेटिव आयन है, तो नेगेटिव आयन है मतलब एनाइन है, और एनाइन है तो इसीलिए हम एल्यूमिनियम नहीं लिखेंगे बल्कि एल्यूमिनेट लिखेंगे। तो यहाँ पर एल्यूमिनेट लिखा जाएगा एट लगाकर, और ये हमारे पास एल्यूमिनेट बन गया। इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पर लिखेंगे। अब फ्लोरीन की क्या है, माइनस वन है और टोटल छः फ्लोरीन है तो माइनस सिक्स हो गई। इसमें से ये बाहर माइनस तीन मौजूद है तो इसकी एल्यूमिनियम की कितनी हो जाएगी, प्लस थ्री। तो यहाँ पर प्लस थ्री एल्यूमिनियम की जो है ऑक्सीडेशन स्टेट आ गई। अब ये टोटल एक आयन है तो यहाँ पर हम आयन लिख देंगे। तो इस तरह से ये इसका नाम हो जाएगा हेक्सोफ्लोरो एल्यूमिनेट थ्री आयन। तो इस तरह से इसका नाम बन जाएगा। तो ये था आज का लेक्चर। होपफुली आपको लेक्चर पसंद आया होगा। थोड़ी सी मिस्टेक हमारी हो चुकी हैं, इसको आप स्किप कीजिएगा। Thank you so much for watching, और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।